तो आज की इस video में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आपको अगर hacker बनना है तो मैं कुछ ऐसे कोर्स और स्किल्स के बारे में इस पर बताने वाला हूं जो कि आप बेसिक नहीं एक Master Hacker बन सकते हैं, एक मास्टर ethical hacker बन सकते हैं, एक सिक्योरिटी की फील्ड में जा सकते हो और भी मास्टर बन सकते हो। और आपको ज़्यादा टाइम नहीं लेते हुए video को शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं shubham और आप देख रहे हैं आपका अपना IT engineer YouTube channel. दोस्तों जो फर्स्ट नंबर पे स्किल है बेसिक नेटवर्किंग स्किल। अब जो बेसिक नेटवर्किंग स्किल क्या है, जैसे कि DHCP क्या होता है, DNS क्या होता है, IPv4 क्या होता है, IPv6 क्या होता है, यानी कि जितना भी पार्ट आता है आपका नेटवर्किंग में, जैसे कि लाइन कैसे काम करता है, स्विच कैसे काम करता है, राउटर कैसे काम करता है, तो ये आपके पास एक स्टार्टिंग या एक बेसिक कंप्यूटर स्किल होनी चाहिए। एंड दोस्तों सेकेंड नंबर पे लिनक्स स्किल। लिनक्स स्किल में है क्या बेसिकली कि लिनक्स सिस्टम को इंस्टॉल कैसे करते हैं, या कोई फाइल है या कोई सॉफ्टवेयर है इंस्टॉल कैसे करते हैं, और लिनक्स में जो प्रोग्रामिंग यूज होती है। तो बेसिकली ये एक बेसिक होता है कि जैसे हम लोग विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम या विंडोज़ कंप्यूटर या लैपटॉप को ऑपरेट करते हैं, तो लिनक्स कंप्यूटर को कैसे हम लोग ऑपरेट करते हैं, या उसमें कोई प्रोग्रामिंग रन करनी है या HTML CSS पे काम करना है या जावा पे काम करना, तो एक्चुअली में वो विंडोज़ के सिस्टम के अलावा लिनक्स पे कैसे काम करता है, क्योंकि हम लोग बेसिक जो बचपन से पढ़ते चले आते हैं विंडोज़ सिस्टम के बारे में, बट लिनक्स का बहुत कम नॉलेज होता है। आपको लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम का भी नॉलेज होना चाहिए। एंड दोस्तों वर्चुअलाइजेशन, वर्चुअलाइजेशन में जैसे कि एक VMware होता है या वर्चुअल बॉक्स होता है, ऐसे बहुत सारे वर्चुअलाइजेशन के लिए एक सर्वर यूज़ किए जाते हैं जो कि आपको सीखना पड़ेगा। आपको उस पर डिटेल वीडियो चाहिए तो मुझे आप कमेंट कर सकते हो, मैं इस पर भी एक डिटेल video बना दूंगा कि ये डिफरेंट डिफरेंट कोर्स कैसे किए जाते हैं या इनके फंडामेंटल क्या-क्या होते हैं। एंड दोस्तों जो नेक्स्ट है डेटाबेस स्किल। अब बेसिकली डेटाबेस में होता है कि जो SQL वगैरह यूज़ करते हैं, MySQL या टेबल्स कैसे क्रिएट करते हैं या मतलब उनको डिलीट कैसे करते हैं, ऐड कैसे करते हैं, तो डेटाबेस का आपको भी यहाँ पे नॉलेज होना चाहिए कि डेटा डेटाबेस क्रिएशन, डिलीशन या एडिंग, ये बहुत सारे काम होते हैं कि डेटाबेस। तो DBMS करके इसमें एक होता है, अगर आप चाहो तो बुक भी पढ़ सकते हो इसकी या आप इसका कोर्स भी कर सकते हो। और ये जो डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम है ये आपकी बहुत जगह काम आता है, वो चाहे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हो या hacker हो या नेटवर्क की फील्ड में भी आप हो, तब भी आपको वहाँ पे डेटाबेस स्ट्रक्चर मिल जाएगा यूज में। एंड दोस्तों जो नेक्स्ट है वेब एप्लीकेशन है। अब वेब एप्लीकेशन में आपको एक अच्छा सा कमांड होना चाहिए। वेब एप्लीकेशन यानी कि जो वेबसाइट डेवलपर होते हैं, वेबसाइट डिज़ाइनर होते हैं, तो उसका भी नॉलेज आपको होना चाहिए कि एक्चुअली में वेबसाइट डिज़ाइन करते कैसे हैं। एंड इसके साथ साथ आपको PHP, HTML, CSS और जावा जैसी लैंग्वेजेस का भी आपको नॉलेज होना चाहिए। एंड जो बेसिक नॉलेज हो इन सब चीज़ों में होती है। जो जो मोस्ट लैंग्वेज यूज होती है उसमें वो पाइथन यूज होती है। तो पाइथन आपको अच्छे से सीखना पड़ेगा, पाइथन लैंग्वेज में आपको मास्टर बनना पड़ेगा अगर आपको हैकर में मास्टर बनना है। एंड दोस्तों जो नेक्स्ट मैं बताने वाला हूँ ये बेसिकली हर जगह यूज होता है, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स। ये आपके अंदर होना चाहिए, वो चाहे कि आप हैकर की फील्ड से हो या मतलब नॉन हैकर की फील्ड से हो, एक प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल आपके अंदर है तो ही आपकी कंपनी में ग्रोथ है, तभी तभी ही आपकी कंपनी में सैलरी हाइक होगी। तो ये चीज़ें आपके अंदर होनी चाहिए और एक कॉन्फिडेंट होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है ऐसी चीज़ों में। और, और एक क्रिटिकल थिंकिंग, यानी कि आप किसी चीज़ को कितने अच्छे से सो, सोच सकते हो या कितनी अच्छे से उसे कर सकते हो, यानी लैंग्वेजेस का नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है आपके लिए अगर आप एक हैकर बनना चाहते हो, क्योंकि जो मेनली पार्ट है वो लैंग्वेजेस का होता है हैकर में। एंड जैसे कि आ, जो अदर्स होते हैं, अगर इसके थोड़ा अलग बात करूं तो वो किसी एक फील्ड में होते हैं, लाइक अगर नेटवर्क की बात करूं तो C C N A, C C N P और सी सी आई वगैरह करते हैं लोग। एंड अगर मैं सर्वर की बात करूं तो एम सी एस ए या एम सी एस सी वगैरह करते हैं सर्वर में जाने के लिए। एंड बेसिकली जो हैकर होते हैं, ethical hacker होते हैं या जो सिक्योरिटी में जाते हैं, तो उनको हर एक फील्ड का नॉलेज होना चाहिए, बेसिक बेसिक चीज़ें। तो अगर आप ये स्किल कंप्लीट कर, कर लेते हो तो मैं गारंटी देता हूँ कि आप, आप एक हैकिंग की फील्ड में मास्टर बन सकते हो। तो बस यार दोस्तों आज की video में इतना ही। video अगर अच्छा लगा तो लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो video के नीचे रेड कलर का बटन दे रहा होगा, वहाँ पर क्लिक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बाद बेल आइकन को भी हिट कर लीजिए ताकि अगर मैं कोई नेक्स्ट video अपलोड करूं तो वो मिस ना हो। मेरा नाम है शुभम, मैं मिलता हूं अपने नेक्स्ट video में। Till then have a great moment. Thank you so much for coming here. जय हिंद, जय भारत एंड बी सेफ।